अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज की वीडियो के अंदर मैं Mibro X1 smart watch के हवाले से बात करने वाला हूं, जो कि रिसेंटली 2021 के एंड में हमें देखने को मिल गई थी और प्राइस रेंज काफ़ी इंटरेस्टिंग इसकी देखने को मिल जाती है। आजकल पाकिस्तान की मार्केट के अंदर 8400 प्लस की आपको इसकी प्राइस देखने को मिल जाती है। ओवरऑल अगर यहाँ पे बात कर लें इस smartwatch के हवाले से तो आपको काफ़ी अच्छे specs आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छी प्राइस कैटेगरी के अंदर। ऑपरेटिंग सिस्टम आपको इस smartwatch के अंदर प्रोप्रिएटरी ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन्स के हवाले से बात करें तो iOS और एंड्रॉइड दोनों फ़ोन्स के साथ ये smartwatch कनेक्ट हो जाती है। रियल टेक का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा साइज़ और शेप के हवाले से बात कर ली जाए तो आपको यहाँ पे सर्कुलर शेप इस smartwatch की देखने को मिल जाती है और 11.4 मिलीमीटर की थिकनेस देखने को मिल जाती है डायल की। केस मटेरियल के हवाले से बात करें तो जिंक एलॉय का आपको यहाँ पे मटेरियल देखने को मिल जाता है। 52 ग्राम का वेट आपको Mibro X1 smart watch का देखने को मिलता है। सिलिकॉन का स्ट्रैप देखने को मिल जाता है जो कि 22 मिलीमीटर विड्थ के साथ निकल के आता है। कलर्स की बात करें तो आपको एक ही black colour Mibro X1 smart watch का देखने को मिल जाता है। इसके अलावा वाटर रेजिस्टेंस के हवाले से बात कर ली जाए तो 5 ATM technology आपको इस smartwatch के अंदर देखने को मिल जाती है जो कि वाटर रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर देती है। 1.3 इंचेस का AMOLED panel इस smartwach के अंदर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी वैल्यूएबल इस smartwach का फीचर मुझे देखने को मिला। इसके अलावा 360 बाई 360 की पिक्सल्स रेजोल्यूशन देखने को मिल जाती है। 300 प्लस की PPI density मिल जाती है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको Mibro X1 के अंदर प्रोवाइड किया गया है और काफ़ी अच्छी प्राइस कैटेगरी के अंदर आपको बहुत ही अच्छे फीचर्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। कस्टम फेसेस के हवाले से बात करें तो Mibro X1 के अंदर आप कस्टम फेसेस भी यूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पे स्क्रीन प्रोटेक्शन के हवाले से बात करें तो आपको इस smartwach के अंदर स्क्रीन प्रोटेक्शन नहीं प्रोवाइड की गई है। बैटरी कैपेसिटी के हवाले से बात कर ली जाए तो 350 mAh की आपको काफ़ी बड़ी बैटरी प्रोवाइड की गई है जो कि 7 से 10 डेज़ का आपको बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देती है। मैग्नेटिक चार्जर इस smartwach के साथ आपको देखने को मिल जाता है। मल्टी स्पोर्ट्स मोड के हवाले से बात करें तो 38 मल्टी स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए हैं जो कि ऑलमोस्ट 12,000 की प्राइस रिटेल के अंदर भी काफ़ी सारे स्मार्ट वॉचेज़ ऐसे हैं जिनके अंदर 15 मल्टी स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए जाते हैं। कॉल के हवाले से बात करें तो कॉल का फीचर नहीं दिया गया, NFC भी नहीं देखने को मिल जाता है। इसके अलावा GPS भी आपको इस smartwach के अंदर प्रोवाइड नहीं किया गया। इसके अलावा heart rate sensor, gravity sensor, barometer, accelerometer, brightness adjusting का फीचर आपको इस smartwach के अंदर मिल जाता है। और आखिर में बात करें ब्लड प्रेशर मॉनिटर की तो आपको Mibro X1 के अंदर ब्लड प्रेशर मॉनिटर भी प्रोवाइड किया गया है। तो काफ़ी अच्छे आपको यहाँ पे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। पाकिस्तान की मार्केट के अंदर प्राइस रिटेल आपको तकरीबन 8500 के करीब देखने को मिल जाती है और काफ़ी सारी वेबसाइट्स के ऊपर इसका कुछ सेल वगैरह भी चल रहे हैं तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। Mibro X1 काफ़ी अच्छी smartwach लॉन्च की गई है और काफ़ी अच्छी आपको प्राइस कैटेगरी प्रोवाइड कर देती है इस रेंज के अंदर।
तो ज़रूर इसको परचेज़ करें। और आपको ये रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा। और कोई भी स्मार्ट वॉच के आपको अगर कंपैरिजन करनी है Mibro X1 smart watch के साथ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए, मैं उस हवाले से भी वीडियो बना दूंगा। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ यूज़फुल लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए topic, unboxing, tech reviews, tech update, smart watch comparison, smart watch updates के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह निगहबान।